जैमात आदी दोस्तों, कैसे हैं आप? आप सब का हमारे चैनल पंडित क्यान में स्वागत है उबलते दूद का उफान आपके जिन्दगी में ला सकता है तुफान भूल कर ना करें ये काम नहीं तो हो जाएंगे कंगाल आईए जान लेते हैं इसके बारे में आज मैं बात करने वाली हूँ हमारे लाइफ के एक बहुत ही इंपॉर्डेंट पार्ट की सुबह-सुबह उठते ही दूद के दर्शन होने ही होने है बेल बच जाती है, सुबह उठो नहीं कि उससे पहले दूदवाला हमारे डोर पर होता है नहीं भी होता है तो मौनिंग वाप करने जाना है और दूद लेते हैं वेही लोट कर आना है ये प्राय हर घर का हमारे भारतिय घर का रुटीन है अक्सर घरों में ऐसा होता है कि लोग सुबह की समय दूद खरीदते ही खरीदते हैं और सुबह दूद का खरीदना और दूद को देखना तोनों ही बहुत ही लखी माना जाता है। जब दूद आता है तो सुबह सुबह हम दूद को उबालते ही है और भारतिय वास्तु और जोति शास्त्र के अनुसार जिस घर में सुबह सुबह दूद उबलता है उस घर में सुख और संबन्नता देखी जाती है वास्तु शिधांत के अनुसार दूद पर चंद्रमा का अधिपथ्य होता है चंद्रमा स्वामी होता है दूद का और चंद्रमा हमारे मानव जीवन पर सबसे अधिक इंपौर्टन प्रभाव डालता है हमारा जो भी मन है परिवारिक संबंध है पैसो में जो भी बरकत है हमारी जो माता से संबंध है हमारा हमारे घर ग्रियस्ती है सुख और शांती है ये सभी का प्रतीक चंद्रमा होता है अगर हमारे जीवन में चंद्रमा में विकार आ जाए या चंद्रमा विकड़ जाए तो मानल जीवन में अशांती, मनो विकार, पारिवारिक कलेश, मा बेटे के बीच में मन मुटाओ, माता को कश्ट, प्रॉपर्टी में हानी, मानसिक और संतुलन देखा जाने लगता है भारतिय वास्तु शास्त्र के अनुसार अगनी पर मंगल का आधिपत्य होता है, मंगल स्वामी होता है, अगनी का और सभी भारतिय घरों में, सुबह शाम जब दूद उबलता है, जो की सद्यो पुरानी परंपरा है, हम क्या करते हैं, उस समय जब दूद उबालते हैं, तो च जब कोई भी ऐसा काम होता है आपके घर में, चाहे वो गलती से ही क्यों ना हो, जैसे कि दूद में उफान आना, भूलवश दूद धर्ती पर गिर जाना, तो उससे चंद्रमा के मलीन होने का यानि गंदा होने का खत्रा पैदा होता है, इसकारे में मंगल की अधिकता हो जाती है, यानि हीट जादा हो जाता है, और चंद्रमा जो आपके जीवन में शांती रखती है, वो सुन्य हो जाता है, तो अगर आपके घर में रोज लड़ाई चकड़े होते हैं, रोज और शांती होती है, कलेश होता है, तो आप ध्यान रखे कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा है, कि आपके घर में रोज दूद में उफान आता है और दूद उबल कर बाहर गिर जाता है, इसका बहुत बहुत आपक कियर रखना होता है ना तो दूद को जलाना चाहिए और नहीं उफन करके बाहर गिराना होता है इसे रिष्टों में उतल फुतल होती है मंगल के अधिक्ता होने से व्यक्ति के पारिवारिक जीवन नश्ट हो जाता है रिष्टेदारों से मदभीद होने लगते हैं पैसों का बात बात पर घर जाता है घर के लोग बिमार रहने लगते हैं और घरेलों जीवन में ऐसा माना जाता है संदी विच्छेद हो जाता है बहुत ही दूद का विखर जाना बहुत बड़ा अप्शगुन माना जाता है और अक्सर ऐसा काम होने लगता है तो माना जाता है कि आदत आपको सुधारने होगी क्योंकि यह आदते आपको आर्थिक तंगी जैसी परिशानिया दे सकते हैं इसलिए इनको बदल देने में बहुत ही फाइदा होता है अक्सर कई लोग क्या करते हैं कि रात में खाना खाते हैं और जूटे बरतन सुबर साफ करने के लिए रसोई में छोड़ देते हैं ऐसा करने से घर में धन की समस्य आती हैं अगर आप रात में बर्दन साफ नहीं कर सकते हैं और सुबह मेड आती है आपकी तो आप कम से कम उसमें जो जूठन आपने छोड़ा है वो किसी डस्ट बीन में या पॉलोथीन में भर कर रख दें और फिर उसको कम से कम थोड़ा सा प जाएगी अगर आपको लगता है कर्ज है बहुत जादा आपके उपर कर जा गए हैं तो आप रात में कर्ज से मुक्ति पानी के लिए एक बाल्टी पानी अपने रसोई में भर कर रख दें वहीं अगर आप बात्रूम में भी बाल्टी में पानी भरके रखेंगे तो इससे आपके जीवन में सफलता की रास्ते खुल जाएंगे अगर आप किचन में पानी नहीं रख सकते हैं बाल्टी भर के तो कम से कम एक छोटी से तामवे के लोटे में या नॉर्मल किसी बर्तन में जो किचन का नॉर्थ इस्ट कॉर्णर है वहाँ पर आप एक बर्तन में पानी ज चाहिए एटलस्ट आपको दूद दही और ब्यास तो बिल्कुल भी नहीं देना है और हला कि रसोई से रिलेटेड ये चीज नहीं है लेकिन फिर भी सूई आदी भी आपको नहीं देना चाहिए शाम के समय शाम के बाद सूई कैची आदी भी किसी को ना दे अडोसी-पडो वन बेड्रोम होगा उनका फ्लैट तो भी आपको घर में बैड के ऊपर बैठ करके बिल्कुल भी खाना नहीं खाना है गलती से भी आपने पलंग पर बैठ कर खाना ना खाएं ऐसे में कंगाली का बास होता है घर से लक्ष्मी मातब नाराज होकर चली जाते हैं धन की हानी तो होती ही है लेकिन घर में और शांति का माहौल हो जाता है और परिवार के सदस्यों पर दीरे-दीरे करजा बढ़ने लगता है ऐसी बाते हमारे जीवन में दुर्भाग्य का संकेत लेकर के आती है इसके साथ ही ध्यान रखे कूड़े दान को कभी भी घर के मुख्य आपके अन्बन होगी लड़ाई जगड़े होंगे घर के मुख्य द्वार पर गंदेगी होने के चांसे सोते हैं और जिसकी वज़े से मा लक्षमी आपके घर पर नहीं आती है वैसत आपको पता ही होगा कि माता लक्षमी धर्ती पर विच्रण करती रहती है और जिसका घर अगर आप घर के अंदर जैसा मैं कहती हूं साफ सफाई रखे तो आपके घर मातलक्ष में आएंगी, तो मुख्य दर्वाजे पे अगर गंदिगी करके रखेंगी तो किस प्रकार मातलक्ष में आपके घर में प्रवेश करेंगी, वो बाहर से ही देखकर उल्टे पैर लौट चाहेंगी, इसलिए कभी भी गंदवाली चीजे, कभी भी कूरा कचड़ा फैला करके दरवाजी पर नहीं रखना चाहिए, और अगर आपके अडोस पडोस में भी कोई रखता है, तो उनसे रिक्वेस्ट करें, कि वो मुख्यद्वार के सामने ऐसी चीजे रखने से, उनके भी घर पे लक्ष्मी का वास नहीं होता है, बहुत ही चोटी चोटी बाते होते हैं, अगर हम ध्यान ना दें, तो हमारे घर में दुर भाग्य का वास हो जाता है, हम सो तरीके के पूचा पाट उपाई करते रहते हैं, सोचते रहते हैं, बोलते रहते हैं कि हमारे ये काम नहीं होता है, हमने बहुत सारे उपाई के हैं, फिर भी हमें इसका हल नहीं मिला है, तो मैं आपको बता दो, इतने सारे तो उसे आपशुक में सगुन में बदल सकते हैं दूद का उबलना उबलते दूद का उफान गिर जाना सब हमारे जीवन में चिरचड़ा पन लाता है हमारे घर में निरंतर चिंता आती है और चोटी-चोटी बात पर परिवार के सदस्यों में आप से एक दूसरे से करना चाहिए इससे आपको नुकसान होगा अगर गलती से कभी हो भी जाए तो उसे तुरंत साफ कर दे धोदे पानी बहा करके और चंद्रमा अपना बलिष्ट कर ले अगर यह कारी करेंगे तो चंद्रमा आपका बलिष्ट रहेगा और घर में कलेश नहीं होगा और आपको हमेशा शुक और सान्ती की अनुभव होगी तो दोस्तो यह दी हमारे आज के वीडियो उमीद करती हूं दोस्तो कि आपको हमारे यह वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारे यह वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें कामेंट करें अगर आप हमसे कुछ प